Hello everyone, welcome back to my channel YAATRI CORNER। आज मैं जिस जगह के बारे में बताने वाली हूँ वो स्थित है chattisgarh के bastar ज़िले में jagdalpur. Jagdalpur में बहुत अच्छी अच्छी जगह हैं घूमने के लिए। अगर आपको जाना होगा तो मेरे को कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं उस जगह के बारे में अलग से वीडियो बनाऊंगी। जिस जगह आज मैं गई थी वो है lamni park. ये कुछ साढ़े चार सौ एकड़ वन भूमि में बना हुआ है। इसकी एंट्री फीस ट्वेंटी रुपीज़ है और अगर आप गाड़ी में जाते हैं तो उसका अलग चार्जेस लेगा टेन रुपीज़ व्हीकल के हिसाब से। और ये बहुत ज़्यादा सुंदर है, अलग-अलग टाइप्स के पेड़ पौधे बहुत ज़्यादा सुंदर सुंदर हैं। और यहाँ पे स्पेशली बच्चों के लिए अलग-अलग टाइप के झूले हैं, अलग-अलग टाइप के जानवर बने हुए हैं।
टूटी है सही होना चाहिए।
और यहाँ पे एक कैंटीन भी है जिसका खाना बहुत ज़्यादा महंगा है लेकिन टेस्टी भी है। और कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक सब कुछ मिलता है। यहाँ पे एक अलग से कैक्टस के पूरे इतने सुंदर वो कैक्टस थे, बहुत ज़्यादा सुंदर थे। अब मैं जहाँ पे जा रही हूँ वहाँ पे chattisgarh का सबसे बड़ा बर्ड सेंचुरी बना है, जिसमें कुल शायद कंफर्म फोर फिफ्टी टाइप के पंछी रहेंगे, छब्बीस प्रजातियाँ, और ये दो करोड़ समथिंग के आसपास का बना हुआ है।
जानवर के साथ
भूपेश बघेल जी ने इसका इनॉग्रेशन किया था और ये बहुत ज़्यादा सुंदर है। लेकिन इसका भी चार्ज आपको देना है, फ्री में नहीं जाने मिलेगा। इवन तो ये अभी पूरी तरीके से नहीं बना है, अभी इसका हाफ बना है, फिर भी पर पर्सन ट्वेंटी रुपीज़ है। लेकिन मेरे को लगा ये बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आप घुसते हैं तो बीस रुपये देंगे, फिर अंदर जाने के लिए बीस रुपये देंगे। ये जो इसका पूरा स्ट्रक्चर है, इसकी लंबाई वन ट्वेंटी मीटर है, जो चौड़ाई है फोर्टी मीटर है और जिसका इसका हाइट है वो फिफ्टीन मीटर है। जब मैं गई थी तब उतने ज़्यादा बर्ड्स नहीं थे, फिर भी लेकिन बर्ड्स थे, लेकिन मैं बोलूँगी उतने नहीं थे। अगर बीस रुपए ले रहे हैं तो पूरे बर्ड्स रहते तो अलग बात है, लेकिन टेन रुपीज़ भी लेते तो ठीक था।
स्पैरो
लेकिन इफ़ पांच लोग जा रहे हैं तो बीस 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 रुपये, सौ रुपये तो ऐसे ही हो गया। इसलिए मेरे को बहुत ज़्यादा लगा ये बीस रुपये। ओवरऑल बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था ये बर्ड सेंचुरी। जब बन जाएगा तब ये और ज़्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ पे अलग-अलग टाइप के फॉरेन के भी पंछी लोग थे, जैसे एक ईमू होता है, ये भी था, और फिर अलग-अलग टाइप के पंछी लोग थे।
ये टर्की है।
बहुत सुंदर लग रहा था। और स्पेशली जब वो आवाज़ कर रहे थे, चिड़ियों की इतनी सुंदर आवाज़ आ रही थी, बता नहीं सकती हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छी आवाज़ आ रही थी।
टर्की बोलते हैं टर्की। बोली ना मेलाग्रिस टर्की।
मतलब बहुत लोगों को चिड़ियों की आवाज़ नहीं पसंद, मेरे को चिड़ियों की आवाज़ बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ पे एक ईमू भी था जिसको मैंने हाय हेलो किया, उसने मुझसे बात करने की कोशिश की, लेकिन मैं थोड़ी अच्छी नहीं हूँ बात करने में जानवरों के साथ, लेकिन मैंने उसको हाय ज़रूर बोला था।
ए मारेगा।
तो इफ़ अगर आपको जाना हो तो एक बार अभी मत जाइए, अगर आपको बर्ड सेंचुरी देखने जाना है तो अभी मत जाइए, कुछ दिन बाद जाइए, क्योंकि कोरोना में, कोरोना टाइम में बन गया रहता, लेकिन कोरोना की वजह से बन नहीं पाया पूरा। अभी स्लो चल रहा है लेकिन बन जाएगा।
हाय।
ओवरऑल बहुत अच्छी जगह है घूमने के लिए, specially for boys and girls जो यहाँ का कुछ ज़्यादा गलत फ़ायदा उठा लेते हैं। फैमिली यहाँ पे आती है फ़ोटोशूट वोटोशूट करवाने, बहुत अच्छा है यहाँ पे, इतना अच्छा जगह है कि आप लोग फ़ोटोशूट भी करवाने आ सकते हैं। वेडिंग फ़ोटोशूट, प्रेगनेंसी फ़ोटोशूट या प्री वेडिंग शूट भी बहुत अच्छा रहता है। और मैं कहीं भी जाऊँ मेरा सेल्फी लेना नहीं भूलती हूँ। अलग-अलग टाइप के पंक्षी भी थे लेकिन पूरे नहीं थे। अभी मैं बोलूँगी कि ये प्रोसेस में है, लेकिन जब बन जाएगा, एक बार ये बन जाता है तो मैं वापस से जाऊँगी और एक प्रॉपर वीडियो बनाऊँगी बनने के बाद, और फिर मैं चेक करूँगी कि स्टिल अभी भी बीस रुपए ले रहे हैं कि अभी इन लोग का रेट बढ़ गया है, क्योंकि हर चीज़ का रेट तो बढ़ा रहे हैं जिस हिसाब से, तो मेरे को लगता है बीस का कल ये पचास भी कर देंगे अगर ज़्यादा भीड़ होने लगी तो। मैंने तो बहुत ज़्यादा सुंदर लगा, आप लोग देख सकते हैं इसके व्यू। मेरे ख्याल से बारिश में और ज़्यादा अच्छा लगेगा। और, और सारी मेरी वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरी वीडियो को लाइक करना ज़रूर। Okay, thank you for watching.
Bye bye.